दोस्तों, मैं आपका दोस्त एंड होस्ट डॉक्टर राज एक बार फिर अपने चैनल Pearlvine ज्ञान में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, मोदी जी के शब्दों को आगे बढ़ाते हुए हम बात करते हैं कि मोदी जी ने भी नेटवर्क मार्केटिंग को अप्रोच किया है।
इस संकट से भी विराट होगा। साथियों, हम पिछली शताब्दी से ही लगातार सुनते आए हैं कि 21वीं सदी हिंदुस्तान की है। हमें कोरोना से पहले की दुनिया को, वैश्विक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मौका मिला है। कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थितियां बन रही हैं, उसे भी हम निरंतर देख रहे हैं। जब हम दोनों कालखंडों को भारत के नजरिए से देखते हैं तो लगता है कि 21वीं सदी भारत की हो, ये हमारा सपना ही नहीं, ये हम सभी की जिम्मेदारी भी है। लेकिन इसका मार्ग क्या हो? विश्व की आज की स्थिति हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है, Aatm Nirbhar Bharat. हमारे यहां शास्त्रों में कहा गया है, एषः पंथाः, यानी यही रास्ता है Aatm Nirbhar Bharat.
गहरे अर्थ को समझो। उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि आत्मनिर्भर बनो, अपने रोजगार के अवसर स्वयं पैदा करो तथा दूसरों के लिए भी रोजगार के रास्ते खोलो, ताकि भारत जैसे विकासशील देश में बेरोजगारी खत्म हो जाए। आमदनी के विकल्प खोजो। इसका मतलब यह कतई नहीं कि अगर आपके मोहल्ले में कोई करियाने की दुकान है, मिठाई की दुकान है, कपड़े की दुकान है, खाने पीने की दुकान है या दूसरी ज़रूरतों की दुकान है और वो अच्छी चल रही है, आप भी उसकी बगल में अपनी एक दुकान शुरू कर दो। होगा क्या? आपकी आमदनी तो ज़रूर होगी, मगर दूसरे की आमदनी कम हो जाएगी, क्योंकि खरीदने वाले तो उतने ही लोग हैं जो पहले सभी के सभी उनके पास जाते थे और अब आपके पास आना शुरू कर देंगे। इससे होगा क्या? बेरोज़गारी घटेगी नहीं बल्कि बढ़ेगी। पहले सिर्फ आप बेरोज़गार थे, आपने रोज़गार शुरू किया और पहले वाले की आमदनी घटा दी। रोजगार के अवसर बढ़े कहाँ, बल्कि घट गए। मोदी जी का साफ-साफ इशारा था कि आप नेटवर्क मार्केटिंग को अपनाओ, क्योंकि इसमें जितना बड़ा नेटवर्क होगा उतने ही ज़्यादा लोगों की आमदनी होगी। मगर कुछ लोगों का कहना है कि हमसे नेटवर्किंग नहीं हो पाएगी, हम नेटवर्क मार्केटिंग के बारे में नहीं जानते, हमारे लिए ये नया एक बिल्कुल अलग कंसेप्ट है। मगर दोस्तों, ज़रा फ्लैशबैक में जाओ, नेटवर्किंग तो सदियों से चली आ रही है। जैसे फौज एक नेटवर्क है, देश की सेवा और रक्षा करने वाले जांबाज सिपाहियों का समूह जो देशभक्ति की भावना से भरे लोग हैं। स्कूल कॉलेज क्या है? पढ़ने और पढ़ाकर पैसा कमा कमाने की सोच रखने वाले लोगों का समूह। प्राइवेट और सरकारी नौकरी करने वाले क्या हैं? नौ से पाँच, आठ घंटे काम करके अपनी आजीविका कमाने वाले लोगों का समूह। सरकार क्या है? देश की उन्नति, भलाई करने और देश को सुचारू रूप से चलाने की सोच रखने वाले लोगों का समूह। डॉक्टर्स क्या है? लोगों को स्वस्थ सेवाएं प्रदान करने वाले लोगों का समूह। तो जी हाँ दोस्तों, इसी तरह नेटवर्कर क्या है? नेटवर्कर है कम पैसे लगाकर लोगों को साथ लेकर सहयोग की भावना मन में रखकर खुद के लिए और अपने साथ वाले लोगों के लिए रोजगार व आमदनी के अवसर पैदा करने वाला इंसान। तो दोस्तों, नेटवर्क मार्केटिंग या नेटवर्किंग की एक ख़ास बात मुझे बड़ी अच्छी लगी कि इसमें जेलस की नहीं बल्कि सहयोग की भावना रहती है। और जब आपको नेटवर्क मार्केटिंग करनी ही है तो Pearlvine international सॉफ्टवेयर से ही शुरुआत क्यों ना करें, क्योंकि ये एक रोबोटिक सॉफ्टवेयर है जिसे अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप डायरेक्ट अप्रोच कर चुके हैं और हमारे राष्ट्रपति इनडायरेक्ट। पर्लवाइन यूट्यूब की तरह नेवर एंडिंग सॉफ्टवेयर है। तो दोस्तों, अगर आप और अधिक जानकारी और किसी भी तरह का सहयोग चाहते हैं तो you can contact me. I am doctor Raj from Kaithal, Haryana. You can contact me any time. जय हिंद, जय भारत, जय Pearlvine.